जिस तरह संघर्षपूर्ण छोटे से गांव के छोटे से गरीब घर से निकले हुए समाज सेवा स्वतंत्रता सेनानी थे, किसी की मांग पर दी, वो गरीबों को मिला है सम्मान, वो एक आदर्श को मिला है सम्मान। कहा था कि जब वो आए थे एक सभा में संबोधित करने के लिए तो आए हेलीकॉप्टर से, लेकिन जब देखे कि वहाँ पर मैं उनको ले जाने के लिए सभा स्थल तक डी एम साहब नहीं हैं और गाड़ी नहीं है, तो रिक्शा पर चढ़ करके सभा स्थल पर गए।
और दबाएं बेल आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
कि Jannayak Karpoori Thakur जी का जो है आज सभी देश विदेश में जयंती भी मनाई जा रही है। इसी कड़ी में केंद्र सरकार के द्वारा भारत रत्न देने का जो है केंद्र सरकार ने फैसला लिया है, जिसके बाद से काफ़ी सियासी पारा जो है काफ़ी बिहार में ठंड के बीच बढ़ गया है। ऐसे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए राजनीतिक रिसर्च के साथ प्रोफेसर भी है डॉक्टर अंबुज कुमार दास सर है। क्या कहेंगे सर, भारत रत्न का जो है जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को मिलने जा रहा है, कैसे देखते हैं इसको?
कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न विलंब से मिला है, मरणोपरांत उनको यह दिया जाना तो बहुत सर, केंद्र सरकार का सही कदम है, सराहनीय है और इसके लिए वर्तमान सरकार, मोदी जी की सरकार को हृदय से मैं धन्यवाद देता हूं, जिन्होंने मात्र व्यक्ति विशेष कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न नहीं दिया है, बल्कि उन्होंने एक ऐसी विचारधारा को सम्मानित किया है जो विचारधारा आदिकाल से भारतवर्ष का है, भारत की संस्कृति का है, भारत के आदर्श का है। वह विचारधारा है सादा जीवन उच्च विचार, और जीवन में सत्य पर चलते हुए, संघर्ष पर चलते हुए कभी उससे अलग नहीं होने की जो यह परंपरा रही है आदिकाल से, उस विचारधारा के प्रतीक थे कर्पूरी ठाकुर जी। अतः उनको तो जीवन काल में ही भारत रत्न दिया जाना चाहिए था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, भारत की जनता की जनमानस को समझते हुए अगर पूर्व की सरकार ने उन्हें सम्मानित नहीं किया और वर्तमान सरकार ने अगर उन्हें सम्मानित किया, जिसकी मांग वर्तमान सरकार, बिहार सरकार के मुख्यमंत्री माननीय नीतीश जी भी करते रहे हैं, अन्य दलों ने भी लिया, लेकिन दल से अलग वह एक विचारधारा को मिला है। उनका जीवन ही वास्तव में अगर देखें तो प्रेरणा स्रोत है सबों के लिए। अगर उन्होंने जो महसूस किया कि भाषा एक बाधक बनता है जीवन के किसी उपलब्धि को पाने में, वह उपलब्धि है शैक्षणिक उपलब्धि, अगर अंग्रेजी का ज्ञान नहीं रहने के कारण अगर बाहर बिहार के बच्चे पिछड़ जाते हैं, अच्छे रिजल्ट नहीं कर पाते, उन पर बोझ पड़ता है, तो उन्होंने जब मुख्यमंत्री बने तो अंग्रेजी भाषा को कंपलसरी नहीं कर करके उसको हटा दिया। जो लोग कहने लगे उसका उपासना भी कुछ लोग किए, तथाकथित बुद्धिजीवी वर्ग की कर्पूरी डिवीजन। लेकिन अभी जो वर्तमान सरकार है, जो नई शिक्षा नीति बनाई है, उसी उनके विचारधारा, जो वो दूरदर्शिता की विचारधारा थी, उसको उन्होंने स्वीकारा है। और वर्तमान जो शिक्षा नीति बनी है, जो अभी लागू कर चुका है, किया जा चुका है, उसमें जो क्षेत्रीय भाषा है उसकी महत्ता को स्थापित किया गया है और क्षेत्रीय भाषाओं को प्राथमिक शिक्षा का आधार बनाया गया है। क्योंकि भाषा बाधक नहीं बने किसी की प्रतिभा के विकास में, वो उनकी सोच थी उस काल में। इसके अलावा एक मुख्यमंत्री रहते हुए झोपड़ी वाला घर, इतने ईमानदारीपूर्ण जीवन शायद ही किसी प्रधानमंत्री को अब तक रहा है। बहुत से सब प्रधानमंत्री की अपनी अपनी विशेषताएं हैं और मुख्यमंत्री की भी अपनी अपनी विशेषताएं हैं। एक ऐसे मुख्यमंत्री थे जिन्होंने कभी भी ईमानदारी से अलग, उनके ऊपर मुख्यमंत्री चाहे किसी मंत्रित्व काल में प्रथम मंत्रिमंडल से वो बिहार विधानसभा के सदस्य रहे हैं, लेकिन कभी भी किसी तरह का न उनमें जाति विभेद था, समाजवाद के प्रतीक थे, सबका विकास वो भी चाहते थे और हर वर्ग के खास करके गरीबों के लिए उनके हृदय में जो संवेदना थी वह विरले में होती है। आज के राजनीतिज्ञों में वह संवेदना, वह विचारधारा, वह सादा जीवन, उच्च विचार का बहुत कम ऐसे लोग हैं जिनके विचारों में उनके विचार समावेशित हैं। इसीलिए भारत रत्न की उपाधि मैं मानता हूं कि हमारे महान स्वतंत्रता सेनानी, हम उनको राजनीतिक कम कहेंगे, विचारक कर्पूरी ठाकुर जी को नहीं मिल करके भारत की महान विचारधारा को सरकार ने दी है।
अच्छा, सुबह सुबह जो है लालू यादव जी के द्वारा जो है ट्वीट करके कहा गया कि गरीब, शोषित, वंचित सहित कई लोग पर लगातार आवाज़ उठा रहे हैं। यह चुनावी समर चल रहा है, इसको लेकर जो है केंद्र सरकार ने बहुत बड़ा फैसला ले लिया है। तभी भी उन्होंने बधाई लिखते हुए कई बड़ी बातों को उनके द्वारा कहा गया कि चुनावी स्टैंड है।
मैं किसी राजनेता की बातों को मैं नहीं मानता हूं कि क्यों दिया गया, क्यों नहीं दिया गया। मैं तो अभी बताया हूं कि जीवन काल में ही उनका अगर जीवन दर्शन अगर देखें तो उस लायक थे कि उसी समय उनको मिलना चाहिए था। जीवन काल में ही वो जिस तरह संघर्षपूर्ण छोटे से गांव के छोटे से गरीब घर से निकले हुए समाज सेवा स्वतंत्रता सेनानी थे, और जब मुख्यमंत्री बने उनका जो विचारधारा था, उनका जो क्रियाकलाप हुआ, आज जिसकी हमारे नीतीश कुमार जी कर रहे हैं, मद्यपान निषेध जो लागू किए हुए हैं, वो उनकी विचारधारा भी थी। तो वो कोई नवीन नहीं बल्कि एक महान थे जिन्होंने समाज के विकास के लिए, समाज की बुराइयों को दूर करने के लिए निरंतर संघर्ष किया। इसीलिए कोई राजनीतिक दल अगर या कोई पार्टी अगर श्रेय लेता है कि मेरी मांग पर हुई है, ये अगर किसी ने भी दिया, केंद्र सरकार ने दिया, अगर किसी की मांग पर दी, वो गरीबों को मिला है सम्मान, वो एक आदर्श को मिला है सम्मान, वह एक शोषित वंचित वर्ग को मिला है सम्मान भारत रत्न। ये माना
उनके परिवार के लोगों के द्वारा एक हम आर्टिकल पढ़ रहे थे जिसमें उन्होंने कहा कि काफ़ी परिवार उनका मध्यम परिवार था, एक दिन अमेरिका में गए थे, उस वक्त जो है एक आदमी से जो है कोट लेकर गए थे, पहन कर गए थे। वह जो है काफ़ी रोचक कहानी भी अभी प्रकाशित हुआ है। उस पर भी उनके द्वारा कहा गया कि हम जो है गरीब लोगों के लिए जो है कई योजना भी चलाना चाहते हैं, मगर सरकार हम पे ध्यान नहीं दे रही है। सर, तो उसको कैसे देखते हैं?
सही है। उनके जो आदर्श थे, उनके जो विचार थे, वो सामान्य वर्ग के लिए थे, गरीबों के थे और वंचित वर्ग के लिए थे। उसको इतने वर्षों तक लोगों ने ध्यान नहीं दिया और ये भी आज भी गरीबी तो है ही, इसके अलावा अभी भी वंचितों को अधिकार नहीं मिल पाया है। कानून कुछ भी हो, लेकिन व्यवहारिकता में अगर देखें तो वो जो सामाजिक बुराइयां हैं या जो गरीब वर्ग के, जो महिला वर्ग की जो स्थिति है, उसमें जो होना चाहिए था क्रांतिकारी परिवर्तन आज़ादी के बाद, वो नहीं आया। जिसकी वो चाहत थे रखते थे, वो जिसकी मांग करते थे, वो नहीं हो पाया। गरीब वर्ग की उनकी जो बात की है कि उनको अमेरिका में, मैं उनके बेटे का एक अनुभव शेयर कर रहा हूँ, जिन्होंने कहा था कि जब वो आए थे एक सभा में संबोधित करने के लिए तो आए हेलीकॉप्टर से, लेकिन जब देखे कि वहाँ पर मैं उनको ले जाने के लिए सभा स्थल तक डी एम साहब नहीं हैं और गाड़ी नहीं है, तो रिक्शा पर चढ़ करके सभा स्थल पर गए। ये उदाहरण शायद ही किसी मुख्यमंत्री या मंत्री के द्वारा मिल सकता है कि रिक्शा पर बैठ करके सभा स्थल पर चले गए, किसी का इंतजार नहीं किए। वो न किसी के सम्मान के, वो किसी पद के लिए, वो किसी कुर्सी के लिए लालायित कभी नहीं रहे, उनको दिया गया।
चलिए, हमारे साथ जो है खास बातचीत करने के लिए डॉक्टर अंबुज कुमार दास सर थे। इन्होंने साफ तौर पर कहा कि Jannayak Karpoori Thakur जो है काफ़ी उनके बारे में कई कहानियां, आर्टिकल जो है लगातार अभी वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पे, और हमने बात किया है। और लगातार जो है केंद्र सरकार पे महागठबंधन इंडिया अलायंस की जो पार्टी है लगातार सरकार पे हमला कर रही है कि दो हज़ार लोकसभा चुनाव को लेकर जो है या सियासी को लेकर जो है ऐसा विकल्प लिया गया है। ऐस, ऐसे में देखने वाली बात हो गई कि Jannayak Karpoori Thakur की जयंती लगातार हर साल मनाई जाती है। हालांकि इस बार जो है चुनाव को लेकर हर पार्टी आज पूरे पटना में पूरी तरह से इनके बारे में चर्चा कर रही है। ऐसे में हमने खास बातचीत किया है और सर के बातों से आप लोग कितना सहमत हो भी कमेंट करके बताइएगा। तब तक याद दीजिए। जय हिंद, जय भारत।